Sushant Singh Rajput case में अब ये केस सीबीआई को जाएगा, इस बारे में बिहार सरकार ने मांग की है और अब रिया की तरफ से बयान आया है। जी हां, वो rhea chakraborty जो सीबीआई जांच की मांग लगातार कर रही थी, उनके वकील ने जो बयान दिया है आप सुनकर चौंक जाएंगे। क्या दिया है उनके वकील ने बयान, मैं heena kumawat film window पर आपको बताऊंगी। उनके वकील जो है satish maneshinde, उन्होंने एक बयान दिया है। वो कहते हैं, There can't be transfer of a case which had no legal basis for Bihar to get involved. At most, it would be a zero FIR transferable to Mumbai Police. Transfer of a case on which they had no jurisdiction to CBI has no legal sanctity. यानी कि उनके पास satish maneshinde ने इस तरह का ये बयान दिया है। वो कहते हैं कि केस ट्रांसफर करने की बात जो है सीबीआई को नीतीश कुमार की सरकार कर रही है, लेकिन ये केस जो क्राइम है, जो चीज़ हुई है, जो घटना हुई है, वो वहाँ थोड़ी ना हुई है, वो तो मुंबई में हुई है। ऐसे में बिहार पुलिस जो है ज़्यादा से ज़्यादा ज़ीरो एफआईआर जो उनके यहाँ हुई है उसको मुंबई में ट्रांसफ़र कर सकती है, लेकिन पूरा केस सीबीआई में ट्रांसफ़र करने का अधिकार बिहार सरकार के पास है ही नहीं। तो ऐसे में वो सीबीआई को केस कैसे देगी? तो इस तरह का बयान जो है रिया के वकील satish maneshinde ने किया है। ये वही रिया है जिन्होंने सीबीआई जांच की मांग की थी, लेकिन अब जब नीतीश सरकार सीबीआई की मांग कर रही है तो उनके वकील की ओर से ये बयान आ रहा है। वो जो लीगल बात बता रहे हैं वो ये है कि बिहार सरकार के पास कोई अधिकार नहीं है कि उनके कहने पर ये केस सीबीआई को चला जाए। ये अधिकार सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र सरकार के पास है। अगर बिहार सरकार कुछ करना चाहती है तो उनके यहाँ जो एफआईआर दर्ज हुई है उसको ज़ीरो एफआईआर मानकर मुंबई में ट्रांसफ़र कर दे। केस सीबीआई में ट्रांसफ़र करने का अधिकार बिहार सरकार के पास नहीं है। तो इस तरह का बयान जो है रिया के वकील satish maneshinde की तरफ से आया है।